हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी। हुआ क्या था कि बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे, बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे इंस्टा Facebook पर कि सर हम तो ट्रैकमैन वाली जॉब छोड़ रहे हैं जो ग्रुप डी की होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पर दिक्कतें होती हैं, परेशानियाँ होती हैं और परेशानियाँ जो बताई थी वो ठीक भी थी। पर अभी मैं आपको जो दिखाने वाला हूँ वो क्या है, एक बच्चा ऐसा है जिसने अपनी फर्स्ट सैलरी भेजी है, जो ट्रैकमैन की पोस्ट पर है, उसने अपनी फर्स्ट सैलरी स्लिप भेजी है और उस सैलरी स्लिप को देखने के बाद आपको फील होगा कि क्यों जॉब नहीं छोड़नी चाहिए कभी भी। और उस वीडियो में मैंने यही समझाया था नहीं छोड़नी चाहिए। पहले सैलरी स्लिप देख लेते हैं, फिर मैं वो कारण बताऊंगा जिस वजह से बच्चे जॉब छोड़ रहे थे और उसके बाद वो कारण बताऊंगा क्यों नहीं छोड़नी चाहिए। तो गाइज यहाँ पर देख लेते हैं पहली सैलरी स्लिप बच्चे क्या रखी है। बट उससे पहले हाँ, कल रात नौ बजे बच्चे कहते हैं क्या सर इस संडे को मैराथन नहीं है? बच्चों ऐसा कभी नहीं होगा कि संडे को मैराथन हो। तो इस संडे रात नौ बजे लाभ और हानि की क्लास होने वाली है, Maths की मैराथन गजब सी। तो आ जाते हैं मेरे प्यारे बच्चों इसकी सैलरी स्लिप पर बच्चे की। तो senior Salem division pay slip for the month May, May month की यहाँ पे सैलरी स्लिप दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ अगर आपको बताऊं तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग इस बच्चे की उन्नीस चार दो हज़ार तेईस, यानी कि अप्रैल में इसकी ज्वाइनिंग हुई है। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर बच्चे का, यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं आपको, लीजिए, तो यहाँ पर देखिए लिखा है मई 2023 के लिए वेतन पर्ची। तो मई की वेतन पर्ची है, देख लेते हैं मेरे भाई क्या क्या है इसके अंदर। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसने दिखा है लीव बैलेंस एज ऑन एक पाँच दो हज़ार तेईस। अगर देखा जाए तो ये मेरे भाई अप्रैल में उसकी ज्वाइनिंग थी, मई का ये वेतन है। अब इसमें देख लेते हैं क्या क्या है मेरे भाई। ड्यूटी डेज इकतीस दिन उसने जॉब करी है, ग्रोस पे चालीस हज़ार सात सौ तेईस रुपये, चालीस हज़ार रुपये उसकी सैलरी बन रही है। आप समझिए, आप जिस जॉब को छोड़ रहे हो, जॉब छोड़ने के बाद भी एक बच्चे ने साफ उसमें कमेंट करा था, मैंने ग्रुप डी की जॉब छोड़ी थी जिससे कि मुझे एनटीपीसी या किसी अच्छे लेवल की जॉब मिल पाए, और मैंने जॉब छोड़ के तैयारी करी और आज तक ना वो जॉब रही ना तैयारी करने के बावजूद किसी और में उसका सिलेक्शन हुआ। तो बेहतर है आप जॉब पर लगे रहें, क्योंकि अभी आप हाल फिलहाल में एक रेलवे की तरफ से नोटिस आया था जिसमें ग्रुप डी में अगर आप पाँच साल दो पढ़ाई करते रहो, अगर काम करते करते जॉब लगी एक दो साल में अच्छी है, नहीं लगी तो भी इंटरनल वैकेंसी बहुत निकलती हैं। यहाँ पर कैसे कैसे इसे चालीस हज़ार सात सौ तेईस रुपये मिले हैं ये देखते हैं। बेसिक पे इस बच्चे की अठारह हज़ार रुपये है। उसके अलावा मेरे भाई एरियर बेसिक पे की बात करें तो ये बहत्तर सौ रुपये है। ये क्या है मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कि सैलरी जब मिलती है तो सैलरी बनते समय जो पूरे डॉक्यूमेंट है उसमें टाइम लगता है, तो एनपीएस का अकाउंट वगैरह बनने में टाइम लगता है, तो जो पुरानी सैलरी रह जाती है उसे यहाँ पर जोड़कर एरियर बेसिक पे के नाम पर दे दिया जाता है। इसके अलावा डियरनेस अलाउंस जो कि मेरे भाई महंगाई भत्ता होता है बयालीस परसेंट वो मिलता है टेन फाइव सिक्स जीरो। उसके अलावा एरियर्स डी ए जो अभी अभी बताया कि जो टाइम लगता है, जो पिछला रह जाता है वो यहाँ मिल जाता है, तो वो कितना हो जाता है three zero two four. Arrears of H R A जो कि सिक्स फोर्टी एट है।
Arrears of transport allowance ये है 511 ट्रांसपोर्ट वाला रिस्क अलाउंस जो कि 1080 है, जो 2700 के करीब होता है, बट यहाँ पे 1080 है। Risk and hardship allowance for the track maintainers सत्ताईस सौ की ट्रैक मेंटेनेंस का रिस्क बहुत हाई होता है, बस रिस्क वाली जॉब होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। पर हाँ अगर देखा जाए तो टोटल कहीं ना कहीं आपकी सैलरी कितनी बन रही है, चालीस हज़ार। हाँ ये बात अलग है कि शायद इसमें कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा हैं यहाँ पर, अभी शायद वो नीचे भी हो जाएंगी तो भी आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे का फ़र्क पड़ेगा, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट एक अच्छी सैलरी है। उसके अलावा अगर टोटल रिकवरीज अगर कुछ कटता है जैसे एनपीएस वगैरह के लिए, तो सिर्फ अभी तो 59 कटे हैं, आगे देखते हैं क्या कटता है। बट अभी इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पे नेट पे लिखा है 40664 कि चालीस हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये इस बच्चे की टोटल सैलरी इसके पास आ रही है। आप एक चीज़ समझिए, पहले महीने बच्चा जॉब कर रहा है, कल तक कुछ नहीं था और एकदम अकाउंट में चालीस हज़ार रुपये आना बहुत छोटी बात नहीं होती। चालीस हज़ार रुपये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। एक अलग मोटिवेशन मिलता है, घर वालों की बहुत सारी दिक्कतें ख़त्म हो जाती हैं और आपको जो रिलैक्स मिलता है, क्या होता है ना, जब आप टेंशन में दस घंटे पढ़ते हो, बजाय उसके रिलैक्स होकर तीन से चार घंटे पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा अच्छी पढ़ाई कर पाओगे। तो ये जो जॉब होती है ना, ये आपको एक सेटिस्फैक्शन देती है, समाज में इज्जत देती है और आप रिलैक्स होकर आराम से पढ़ पाते हो, क्योंकि आपको पता है कि अगर नहीं भी लगेगी तो मुझ पर कुछ है, तो तब ज़्यादा अच्छा आप रिजल्ट दे पाते हो। जब आपको पता है यार कि मुझे पचास ओवरों में सिर्फ मारने मेरे भाई पचास रन, तो शायद कोई विकेट भी नहीं गिरती और इंसान मार देता है। वहीं अगर पता लगता है यार पचास ओवरों में चार सौ रन मारने हैं, तो जल्दबाजी में पहले ही पता लग रहा है पहली बॉल पे एक आउट हो गया, दूसरे पे दूसरा आउट हो गया। तो मुद्दा क्या होता है, प्रेशर में अक्सर बच्चा खराब मतलब खेलता है और जब प्रेशर नहीं होता तो आप अच्छा परफॉर्म करते हो। ये हर इंसान पे एप्लीकेबल है, ऐसा नहीं सिर्फ आपके ऊपर, हर वो इंसान जो कोई भी कंपटीशन में है, वो कंपटीशन किसी भी तरीके का हो सकता है। तो इसीलिए कोई भी अपनी जॉब ना छोड़े। मैं आपके भाई की तरह मान लो, टीचर की तरह मान लो, आपको एक अच्छी बात राय दे रहा हूँ। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि हर दूसरे दिन एक बच्चे का मुझ पर मैसेज आता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हर बच्चा जो Railway Group d जॉब करा, बहुत सारा बच्चा मुझसे पढ़ा हुआ है, तो हर रोज़ एक मैसेज आता है, गुरुजी छोड़ना चाहते हैं सर, मज़ा नहीं आ रहा। तो बच्चों मैं यही दिखाना चाह रहा हूँ कि मज़ा आएगा, पहली सैलरी आई है, दूसरी आएगी, तीसरी आएगी। अगर आप छोड़ दोगे तो फिर से वही परिस्थितियाँ, वही परेशानियाँ, और आप दस घंटे पढ़ोगे उसमें आपके दिमाग में तीन घंटे का मटेरियल जाएगा। तो बेहतर है रिलैक्स पर रह के पढ़ो, अच्छी तैयारी करते रहो और जॉब को छोड़ना कोई सॉल्यूशन नहीं है। और गाइस आप कहते रहते हो गुरुजी पढ़ा रहे हो, बिल्कुल कल रात संडे रात नौ बजे फिर से आपके लिए मैराथन है। अभी क्या करना है, इस इवेंट को लाइक कर दीजिए जाके और इसको मेरे भाई क्या कर लो, नोटिफाई मी भी कर लो। उसके अलावा एक बैच भी चल रहा है मेरे भाई फिजिक्स वाला वाली ऐप पर, सिर्फ फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये बैच है, आप इस बैच में भी जुड़ सकते हो। ठीक है गाइस, तो फिर मिलते हैं मेरे भाई संडे, रोज रात नौ बजे क्लास होती है वैसे मेरी, तो रोज रात नौ बजे। और आप सभी ये समझ लीजिए हमेशा आपके भलाई के लिए ही मैं कुछ ना कुछ यहाँ बनाता हूँ। बहुत बार बच्चे गुस्सा होते हैं, गाली देते हैं कि सर आप ये वीडियोस, मेरे भाई मेरा काम है कि आप में से हर वो बच्चा जो घर पे बैठ के परेशान है वो थोड़ा मोटिवेट रहे और पढ़ाई करे, क्योंकि मुझे पता है कि ये लाइफ जो होती है बहुत परेशानी भरी होती है, जहाँ पर आपको कोई पूछ भी नहीं रहा होता। तो मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत भी मैं आपको टाइम दे पाऊँ, आपसे रोज़ मिल पाऊँ, कुछ बातें कर पाऊँ, जिससे आप थोड़ा सा पॉजिटिव फील करो, तो मेरे लिए वो अच्छा है। ठीक है, और रोज़ रात नौ बजे मिला करो इसी चैनल पर। ओके बाय, लव यू, जय हिंद, जय भारत, बाय।